आप सबको जय मसीह की। हम आपका स्वागत करते हैं आज सुबह की प्रार्थना में। आइए आज की सुबह में हम सब मिलकर एक गवाही सुने और उसके बाद हम सब मिलकर वचन और प्रार्थना में जाएंगे।
आप सभी को जय मसीह की। मेरा नाम रोज़ मेरी है। पिछले साल मेरे सिर में बहुत परेशानी हो गई थी। मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो गया था, मैं खड़ी नहीं हो पा रही थी, बहुत दिक्कत हो गई थी, मैं पलंग से लग चुकी थी। तो तब मैंने प्रभु यीशु से प्रार्थना करी कि प्रभु यीशु मुझे चंगाई दे दीजिए, इस सर के दर्द से ही मुझे क्या हो गया, ब्लड प्रेशर हाई हो गया, कभी ऐसा हुआ नहीं। तो प्रभु यीशु ने मुझे चंगाई दी और मैं ब्रदर पीके और सिस्टर Amrita की हमेशा, अ, सुबह शाम की प्रेयर सुनती हूँ, उनको धन्यवाद। उन्होंने मेरे जीवन में बहुत चमत्कार किए हैं, उन्होंने मुझे चंगाई दी, पूर्ण रूप से चंगाई दी। आज मैं पूरी तरीके से स्वस्थ हो गई हूँ। प्रभु यीशु को धन्यवाद।
हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं जैसे कि परमेश्वर ने आज इनके जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्म किया, वैसे ही परमेश्वर आपके जीवनों में भी अद्भुत आश्चर्य कर्म करना चाहते हैं। आप मौका दीजिए प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में कार्य करने का, क्योंकि हमारा प्रभु जीवित है और वो सब कुछ कर सकता है, उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। सो प्रभु इस गवाही के द्वारा आपको आशीष दे। आइए हम सब मिलकर आज की सुबह में परमेश्वर के वचन को मनन करेंगे और आज का वचन भजन संहिता उसका 18 अध्याय और 3 पद में कुछ इस प्रकार से कहता है, मैं यहोवा को जो स्तुति के योग्य है पुकारूंगा, इस कारण मैं अपने शत्रुओं से बचाया जाऊंगा। आमीन। सच में आज की सुबह में परमेश्वर का वचन हमें उत्साहित करता है कि वो हमें हमारे शत्रुओं से बचाएगा। यहाँ पे हम इस वचन में देख रहे हैं कि भजनकार दाऊद कहते हैं कि यहोवा ही स्तुति के योग्य है और उस स्तुति के योग्य परमेश्वर को मैं पुकारूंगा और उस पुकारने के द्वारा मैं मेरे शत्रुओं से बचा रहूंगा, या फिर परमेश्वर मुझे मेरे शत्रुओं से बचाएगा। मैं आपसे आज की सुबह में कहना चाहती हूँ कि आप उस सच्चे और जीवित प्रभु यीशु मसीह की स्तुति कीजिए जो स्तुति के योग्य है। परमेश्वर भी चाहते हैं कि आप अपने जीवन में परमेश्वर की स्तुति करें, जिसके द्वारा आप अपने शत्रुओं से बचे रहेंगे। जब आप परमेश्वर के नज़दीक जाएंगे तो आपका विरोधी, आपका शत्रु उतनी ही दूर आपसे जाएगा। इसलिए आपको चाहिए कि आप परमेश्वर की स्तुति करें, स्तुति करें, उसके वचन पर मनन करें, उस पर भरोसा करें, उसके नज़दीक जाएं, ताकि जो आपका विरोधी, आपके शत्रु, आपके जीवन की प्रॉब्लम्स हैं वो आपकी लाइफ से दूर चली जाएंगी।
इसलिए आपको चाहिए कि आप इस वचन को अपने जीवन के लिए कहें। भजनकार दाऊद की तरह आप इस बात को कहें कि हम परमेश्वर जो स्तुति के योग्य है उसे पुकारेंगे। आप भी अपने जीवन में परमेश्वर को पुकारें। जब आप परिस्थितियां आपकी विपरीत हैं, आपके शत्रु आप पर चढ़ाई करने के लिए तैयार हैं, आपकी हानि करने के लिए तैयार है, वो दुष्ट आपके जीवन में, आ, गड़बड़ियां पैदा करने के लिए तैयार है, आपको कर्जे में डुबाने के लिए तैयार है, आपके जीवन की परिस्थितियों को बिल्कुल विपरीत करने के लिए तैयार है। सो आपको ऐसे समय में चाहिए कि आप परमेश्वर के वचन पर विश्वास करें, आप उस पर विश्वास करें, ताकि आपकी लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं, जब आप परमेश्वर को पुकारेंगे तो ही आप अपने जीवन में उन शत्रुओं से बचे रहेंगे जो आपके जीवन को स्पॉइल करना चाहते हैं, जो आपके जीवन को ख़त्म करना चाहते हैं। वो विरोधी जो आपके लाइफ को स्पॉइल करना चाहता है, आपके जीवन को नष्ट करना चाहता है, उससे आप बचे रहेंगे। सो आपको ज़रूरत है कि आप परमेश्वर की स्तुति करें, आप उस पर भरोसा करें और अपनी लाइफ में परमेश्वर को पुकारें हर मुसीबत, हर संकट में, हर परिस्थिति पर, और उस पर भरोसा करें, उसकी स्तुति करें। सो परमेश्वर इस वचन के द्वारा आपको आशीष दे। आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। मैं आपको उत्साहित करना चाहती हूं कि आप भी हमारे साथ मिलकर प्रार्थना करें, अपने विषयों को यीशु मसीह के सामने रखना शुरू करें। इस भोर के प्रकाश में आपको चाहिए कि आप खुलकर प्रभु से प्रार्थना करें। आइए हम प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु, इस सुंदर समय के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद करते हैं कि आप अनुग्रहकारी, विलंब से कोप करने वाले अति करुणामय परमेश्वर है प्रभु जी। आप सृष्टि करता है, पालनहार परमेश्वर है प्रभु। हम आपका धन्यवाद देते हैं परमेश्वर। आपके पवित्र और मीठे और सामर्थ्य नाम की हम स्तुति करते हैं परमेश्वर। आप ही ने प्रभु जी मनुष्य को अपनी स्वरूप और अपनी समानता में बनाया है परमेश्वर। आपने उन्हें रचा है ताकि आप उनको उनके शत्रुओं से बचाएं, ताकि आप उन्हें प्रोटेक्ट करें, ताकि आप उनके पापों से उनका उद्धार करें प्रभु जी। क्योंकि प्रभु जी जिस प्रकार भजनकार अपने भजन में कहते हैं कि यहोवा मेरी चट्टान और मेरा गढ़ और मेरा छुड़ाने वाला और मेरा ईश्वर है, मैं उसी पर भरोसा रखूंगा। जो आप पर भरोसा करके आपके समीप बैठे हैं, इस समय जितने भी लोग आज की सुबह की प्रार्थना में हमारे साथ शामिल हैं प्रभु, वो आपकी उपस्थिति को महसूस करें। होली स्पिरिट आप उन्हें फिल करें, आप उन्हें गाइड करें आज के पूरे दिन में हर गलत बातों से, हर नेगेटिव बातों से, हर एक पाप से, हर एक उस गलत काम से जो आपकी नज-, नज़रों में गलत है और पाप में गिना जाता है प्रभु, ये कार्य आपके बेटे बेटियों के जीवन से ना होने पाए परमेश्वर। आपका पवित्र आत्मा प्रभु उन्हें सही डायरेक्शन में गाइड करे, सही बातों को उनके जीवन में आप दे मेरे परमेश्वर। होने दे प्रभु जी कि ये भजनकार दाऊद की तरह प्रभु जी आपको, आपकी स्तुति करें, आपको पुकारें, ताकि अपने जीवन में उन विरोधियों से, उन शत्रुओं से बचे रहें जो इनके जीवन को नष्ट करने पर, अ, लगे हैं मेरे प्रभु जी। यीशु मसीह हम आपसे, हम आपसे प्रार्थना करते हैं जिन भाई बहनों ने प्रभु अपने जीवन में प्रभु जी बहुत सारे नुकसान को देखा है परमेश्वर, दुष्ट ने प्रभु उनका बहुत ज़्यादा नुकसान किया है प्रभु, शारीरिक रूप से प्रभु जी, मानसिक रूप से प्रभु जी, और प्रभु फाइनेंशियली प्रभु जी, जो भी नुकसान उनका हुआ है प्रभु यीशु मसीह उसकी भरपाई आप करें प्रभु, और आप उनके लिए प्रभु नए दरवाजों को खोलें, न्यू डोर्स को आप उनके लिए ओपन करें, सब कुछ आप उनके जीवन में अच्छा करें प्रभु। हम आपका धन्यवाद करते हैं परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी आप इन्हें ऐसा हियाव दे, ऐसी बल शक्ति और सामर्थ्य दे परमेश्वर प्रभु कि ये आपसे प्रार्थना करें, आपकी स्तुति करें, आपके निकटता में बढ़ें और आपको पुकारे परमेश्वर। हम आपका धन्यवाद करते हैं मेरे प्रभु जी। आप प्रभु यीशु मसीह इन्हें इनके शत्रुओं से बचाएं परमेश्वर, जो इनकी हानि की कल्पना करते हैं मेरे प्रभु जी, उन लोगों से आप इन्हें प्रोटेक्ट करें मेरे परमेश्वर। इस समय प्रभु जितने भी लोग दुष्ट आत्माओं से ग्रसित हैं मेरे प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रभु जी, वो दुष्ट आत्माएं प्रभु उनके शरीर को छोड़कर चली जाए, उनके परिवारों को छोड़कर चली जाए, उनके घर घराने को छोड़ के चली जाए प्रभु जी। हम आपका धन्यवाद करते हैं परमेश्वर। आपका कार्य प्रभु हम इन भाई बहनों के जीवन में, इनके परिवारों में मांगते हैं प्रभु, और कहते हैं प्रभु दुष्ट से आप इन्हें बचाएं परमेश्वर। विशेषकर इस महामारी में प्रभु जी आप अपने लोगों को प्रोटेक्ट करें परमेश्वर। यीशु के नाम से कोरोना वायरस महामारी इनके शरीरों से, इनके परिवारों से दूर चली जाए यीशु के नाम से। मेरे प्रभु हर एक जन जो इस समय कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड है परमेश्वर, यीशु मसीह के नाम से उनके शरीर से वो वायरस नष्ट हो जाए और वो चंगे हो जाएं यीशु मसीह के नाम से। तेरा वचन कहता है वही तो तुझे बहेली के जाल से और महामारी से बचाएगा। हाँ मेरे परमेश्वर आप इन्हें बचाएं प्रभु। इस समय जितने भी लोग बीमार हैं प्रभु, उनके शरीरों में जो भी बीमारी है यीशु मसीह के नाम से उस बीमारी को हम आज्ञा देते हैं, निकल जाओ इनके शरीर को छोड़कर अभी और इसी वक्त। हम तुम्हें आज्ञा देते हैं यीशु के नाम से। धन्यवाद करते प्रभु। तेरा वचन कहता है मैं तुम्हारा चंगा करने वाला परमेश्वर हूँ। हाँ मेरे प्रभु आप इनके चंगा करने वाले परमेश्वर हैं, आप इनके छुड़ाने वाले परमेश्वर हैं प्रभु। हम आपका धन्यवाद करते हैं परमेश्वर पिता। आज के दिन में प्रभु अपनी सुख शांति समृद्धि को आप इनको और इनके परिवार में हर एक जन को दे मेरे परमेश्वर। अच्छा स्वास्थ्य आप इन्हें दे परमेश्वर। इनके घर परिवारों में इनकी कमाइयों पर बरकत और आशीष दे परमेश्वर प्रभु जी। हर एक कर्जे दूर हो जाए यीशु के नाम से, हर एक पारिवारिक समस्याएं दूर हो जाएं यीशु के नाम से। और प्रभु आप इन्हें सफल करें। इनके बच्चे जो गलत रास्ते में हैं प्रभु उन्हें सही रास्ते पे लाने में मदद करें प्रभु। उनके जीवन को आप परिवर्तित करें। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें अच्छी जॉब देने में मदद सहायता करें। जिनका प्रभु कारोबार ठप हो गया है प्रभु यीशु मसीह उसे फिर से ग्रो होने में मदद करें परमेश्वर प्रभु जी। इस समय प्रभु लॉकडाउन के चलते बहुत सारे लोग हैं प्रभु जी जिनकी ज़रूरतें प्रभु बहुत, जिनकी ज़रूरत पूरी नहीं हो पा रही प्रभु यीशु मसीह आप उनकी ज़रूरतों को पूरी करें प्रभु। हर एक की नीड्स को फुलफिल करे परमेश्वर। लॉर्ड जब इन्होंने तुझ पर भरोसा रखा है, तुझे पुकारा है प्रभु, तो आप इनके लिए प्रबंध करें, आप इनके लिए पूरा करें। इस समय जितने भी भाई बहन अपने विषयों को लेकर कमेंट्स करें प्रभु, यीशु के नाम से प्रभु आप उनके प्रार्थना का उत्तर दें, आप उन भाई और उन बहनों की प्रार्थना का उत्तर दें प्रभु जी। यीशु मसीह इस समय प्रभु जितने भी भाई बहन प्रभु यीशु मसीह हमारे साथ डेली प्रार्थना में शामिल होते हैं, यीशु आज की सुबह में आप उन्हें ब्लेस करें, ब्लेसिंग्स को खोलें, उनकी प्रार्थना का उत्तर दें, उन्हें और अधिकाई से आपके वचन और प्रार्थना में बढ़ने में मदद कीजिए। धन्यवाद करते प्रभु, एक एक जन को आपके नाम से आशीष देते। जब ये घरों से बाहर निकले प्रभु आप इन्हें सुरक्षा दे। आपने कहा है मैं तेरी आने जाने में तेरी रक्षा अब से लेकर सदा तक करता रहूंगा। धन्यवाद मेरे प्रभु, धन्यवाद यीशु मसीह, हम आपका धन्यवाद देते हैं। सारी बातों को हम आपके हाथों में देते हैं। इन भाई बहनों को, इनके परिवारों को, इनकी ज़रूरतों को, इनके निवेदनों को आपके हाथों में देते हैं प्रभु। धन्यवाद, हमारी प्रार्थना को आपने सुना, उसका उत्तर हाँ और आमीन में दिया। यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।